अक्सर लोग कहते हैं कि मैं तो रोज अपने पूजा स्थल जाता हूँ, भगवान की प्रार्थना करता हूँ, दान पुण्य भी करता हूँ, तो मैं मेडिटेशन क्यों करूँ? मुझे मेडिटेशन करने से क्या लाभ है? यहाँ मैं आपको बता दूँ कि मनुष्य आत्मा और भौतिक शरीर का अनोखा मिश्रण है। अगर हम मनुष्य को समझने की कोशिश करेंगे तो हम पाएंगे कि मनुष्य को दो भागों में बांटा जा सकता है। एक भाग तो है मनुष्य का भौतिक शरीर। यह भौतिक शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है। यह पांच तत्व पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु और आकाश है। और यह भौतिक शरीर नष्ट होकर इन्हीं पांच तत्वों में मिल जाएगा। और दूसरा भाग है आत्मा। आत्मा अजर, अमर है, अविनाशी है, इसे मिटाया नहीं जा सकता। आत्मा के बारे में हम विस्तृत रूप से आगे जानेंगे। यहाँ हम मेडिटेशन के बारे में बात कर रहे हैं कि मेडिटेशन करना क्यों जरूरी है। जिस प्रकार हम शरीर को स्वस्थ और चलायमान रखने के लिए भोजन करते हैं, भोजन करने से शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है और शरीर को ताकत मिलती है, ठीक उसी प्रकार हम आत्मा को स्वस्थ रखने के लिए मेडिटेशन करते हैं। मेडिटेशन करने से आत्मा को ऊर्जा प्राप्त होती है। जितनी अधिक ऊर्जावान आपकी आत्मा होगी उतना ही अधिक आपका आत्मविश्वास होगा। लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। आप अपनी सभी समस्याओं का बहुत आसानी से निवारण कर लेंगे। चाहे परिस्थिति कितनी भी विपरीत क्यों ना हो, आप विचलित नहीं होंगे। आपको मानसिक शांति मिलेगी। आप परमात्मा से जुड़ेंगे और संसार का संपूर्ण ज्ञान आपको प्राप्त होना शुरू हो जाएगा। एक नए सुख की अनुभूति होगी। चूंकि भौतिक शरीर पांच तत्वों से बना है, इसीलिए इन्हीं पांच तत्वों से बनी वस्तुओं से इसे ऊर्जा मिलती है। जैसे कोई भी फल, सब्जी या अनाज, यह सभी खाद्य पदार्थ पांच तत्वों से मिलकर ही बने हैं और नष्ट होकर इसी में मिल जाएंगे। परंतु आत्मा अजर है, अमर है और परमात्मा का ही एक छोटा सा अंश है, इसलिए इसे ऊर्जा परमात्मा से मिलती है। अगर हम मेडिटेशन को आत्मा का परमात्मा से मिलन कहें तो गलत नहीं होगा। जितना आवश्यक हमारे लिए भोजन करना है, उतना ही आवश्यक मेडिटेशन करना भी है। इसीलिए प्रतिदिन प्रातः जल्दी ब्रह्म मुहूर्त में उठकर जब शुद्ध वातावरण हो, चारों ओर शांति हो, उस समय घर के बाहर खुले आसमान के नीचे बैठकर मेडिटेशन करना चाहिए। यहाँ मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि पूजा पाठ करने से आत्मा को ऊर्जा तो प्राप्त होती है, परंतु ज्ञान प्राप्त नहीं होता। इस कारण मनुष्य के अंदर अहंकार आ जाता है। इसीलिए पूजा पाठ के साथ साथ मेडिटेशन करना भी परम आवश्यक है। हम अपनी अगली वीडियो में मेडिटेशन करने का सबसे सरल और आसान तरीका बताएंगे, जिससे बहुत आसानी से ध्यान लग सके। अगर आपके मन में भी कोई आध्यात्मिक प्रश्न उठ रहा हो तो आप हमारे Facebook ग्रुप आध्यात्मिक ज्ञान शंका और समाधान में पूछ सकते हैं।
जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। इस ग्रुप में आपके प्रश्न के ऊपर चर्चा होगी और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके प्रश्न का सही उत्तर आपको दे सकूं। अध्यात्म और परमात्मा से जुड़ी हमारी और भी वीडियो देखने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें और अपने Facebook, ट्विटर और अन्य सभी सोशल साइट पर शेयर अवश्य करें, जिससे अधिक से अधिक लोग इस वीडियो का फायदा उठा सकें। क्योंकि अगर आपकी वजह से किसी दूसरे व्यक्ति का लाभ हुआ तो वह लाभ भी लौटकर आप ही को मिलेगा, क्योंकि यह आपका अच्छा कर्म होगा। कर्मों की चर्चा हम आने वाली वीडियो में करेंगे, इसीलिए ये वीडियो शेयर करते चलें और जाने अनजाने पुण्य इकट्ठा करते चलें। धन्यवाद। परमात्मा आप सभी को खुश रखे।